सो हेलो फ्रेंड, आज के नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि two switch one socket one indicator and one holder का कनेक्शन कैसे करते हैं। आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यानी कि टेक्निकल वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल रहा है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम फेस का कनेक्शन करने वाले, इसके लिए हमने एक रेड कलर का वायर यहाँ पर लिया है। हम वो स्विच के जो निचले पॉइंट होता है उन पर हम यहाँ पर लूपिंग कनेक्शन करेंगे। दोनों स्विच के निचले जो पॉइंट है उन पर हम यहाँ पर फेज वायर लगा लेते हैं। फेज वायर लगाने के बाद अच्छे से स्क्रू को हम यहाँ पर कस लेते हैं। दोनों स्क्रू को अच्छे से हम कस लेते हैं यहाँ पर। उसके बाद एक स्विच से जो हमारा टू पिन सॉकेट है उसके लिए हम एक वायर यहाँ पर हम लगा लेते हैं। सॉकेट के निचले पॉइंट पर हम यहाँ पर फेस का वायर हम लगा लेते हैं, यानी कि जैसे हम स्विच चालू करेंगे तो यहाँ पर सॉकेट को फेज मिलेगा। यहाँ पर स्विच के ऊपर के पॉइंट पर हम यहाँ पर फेस का वायर यहाँ पर लगा लेते हैं और उसको भी अच्छे से कस लेते हैं स्क्रू को। उसके बाद हम यहाँ पर होल्डर लेते हैं, होल्डर का कनेक्शन कर लेते हैं। इसके लिए हमको यहाँ पर एक होल्डर लिया है हमने। यहाँ पर इसमें फेज और न्यूट्रल कनेक्शन यहाँ पर हम लगा लेते हैं।
होल्डर का कनेक्शन होने के बाद
हम यहाँ पर स्विच के ऊपर के पॉइंट पर फेज का वायर हम यहाँ पर लगा लेते हैं। यहाँ पर न्यूट्रल का कनेक्शन करते हैं, उसके बाद फेज का कनेक्शन कर लेते हैं।
यानी कि जैसे हम स्विच का बटन चालू करेंगे तो यहाँ पर हमारा फेज यहाँ पर।
दोनों वायर अच्छे से लगाकर लाइट को स्क्रू अच्छे से कस लेते हैं, यहाँ पर जाएगा। स्विच के ऊपर के पॉइंट पर हम यहाँ पर फेस का वायर हम यहाँ पर कनेक्ट कर लेते हैं।
यहाँ पर फेस का वायर हम अच्छे से स्क्रू को कस लेते हैं, यानी कि वायर निकलने नहीं चाहिए। और यहाँ पर जो न्यूट्रल का जो वायर है वो हम इंडिकेटर के कौन से भी एक पॉइंट पर हम यहाँ पर लगा लेते हैं। टू पिन सॉकेट के ऊपर के पॉइंट पर हम यहाँ पर न्यूट्रल का एक वायर लगा लेते हैं और दूसरा वायर और उसके वायर का दूसरा जो पॉइंट है वो हम यहाँ पर इंडिकेटर के ऊपर के पॉइंट पर हम यहाँ पर लगा लेते हैं। होल्डर का न्यूट्रल और जो सॉकेट से जो न्यूट्रल आया है उन दोनों को एक साथ हम यहाँ पर इंडिकेटर में लगा लेते हैं और यहाँ पर अच्छे स्क्रू को कस लेते हैं। यहाँ पर हमारा होल्डर का कनेक्शन हो चुका है, न्यूट्रल का भी कनेक्शन हो चुका है। उसके बाद हम जो फेज है हमारा वो इंडिकेटर को भी हम देते हैं। यहाँ पर इंडिकेटर में भी निचले पॉइंट पर हम फेज देते हैं, इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा कनेक्शन पूरा हो चुका है। अब इसको हम मेन जो सप्लाई होता है वहाँ पर फेज़ और न्यूट्रल हम देते हैं। जो दो पीले वायर हमने लगाए हैं, एक होल्डर का और एक सॉकेट का, उसमें एक पीला वायर हम लगाएंगे न्यूट्रल का मेन, और उसको अच्छे से हम टाइट कर लेते हैं यहाँ पर। आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यानी कि ऐसी टेक्निकल वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहेंगे। यहाँ पर न्यूट्रल का वायर हमने लगा लिया है। उसके बाद मेन जो फेज़ वायर है हम यहाँ पर लगा लेते हैं। इंडिकेटर के निचले पॉइंट पर हम फेज़ का वायर यहाँ पर लगा लेते हैं। रेड वायर हमने फेज़ के लिए यहाँ पर लिया है। यहाँ पर हमारा पूरा कनेक्शन क्लियर हो चुका है, वायरिंग हो चुकी है हमारी। अब इसको हम चेक करके देखते हैं कि ये हमारा कनेक्शन अच्छे से हुआ है या नहीं।
तो यहाँ पर हमने यहाँ पर सप्लाई ऑन कर दिया है और हमारा इंडिकेटर भी जलने लगा है। उसके बाद हम टेस्टर से यहाँ पर चेकिंग करेंगे तो हम तो हमारा यहाँ पर बट स्विच चालू करने के बाद यहाँ पर टेस्टर में लाइट जल रहा है, यानी कि हमारा सॉकेट का कनेक्शन भी क्लियर हो चुका है। उसके बाद हम होल्डर का कनेक्शन देखेंगे कि यह क्लियर हुआ या नहीं। हमने यहाँ पर बल्ब लगा लिया है और यहाँ पर हम स्विच चालू करके देखते हैं।